Kamran Academy Classes में आप सबका स्वागत है, इस्तकबाल है, वेलकम है। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं December Month का सेकेंड वीडियो जो करेंट अफेयर के ऊपर बेस्ड है और इसमें हम 10 से लेकर 20 दिसंबर तक जो भी Important Current Affairs हो सकते हैं उसको हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ आप इस यूट्यूब के वीडियो का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं आंसर के साथ, जो टेलीग्राम लिंक पे अवेलेबल है। आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो ये है, Ministry of Health and Family Welfare has developed which mobile app for COVID nineteen vaccination delivery. अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक ऐप को डेवलप किया है कोविड नाइन्टीन के वैक्सीनेशन के डिलीवरी के लिए। उसका क्या नाम है, उसको हम किस नाम से जानते हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन डी, कोविन। कोविड नाइन्टीन के वैक्सीनेशन बनने के बाद अब उसको डिलीवरी कैसे किया जा सके, या इसी के साथ साथ डाटा को अपडेट कैसे किया जा सके, या इसी को इसी के साथ साथ अगर किसी को भी अपने आप को रजिस्टर करना होगा वैक्सीनेशन के लिए तो उसको उस ऐप के थ्रू करना होगा। तो इन सारी चीज़ों के स्मूथली फंक्शन के लिए कोविन ऐप बनाया गया है, जिसके ज़रिए से कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन के सारी चीज़ों को हम इजीली हासिल कर सकते हैं। आज का जो सेकेंड क्वेश्चन है वो ये है, United Nations has approved to mark December twenty seven as which day. कभी रिसेंटली यूनाइटेड नेशन ने 27 दिसंबर को अप्रूव किया है कि इसे किस दिन के तौर पे सेलिब्रेट किया जाना है। इसका जो करेक्ट आंसर है वह है option A, epidemic preparedness day. अभी रिसेंटली जैसा कि हम लोग देख रहे हैं दिसंबर 2019 से ही कोविड नाइन्टीन की वजह से पूरी दुनिया बहुत ज़्यादा परेशान है, वैक्सीन ना होने की वजह से बहुत सारे लोग चले गए। तो फिर दोबारा फ्यूचर में कभी इस तरीके के इंसिडेंट ना आए, इसी के लिए प्रिपरेशन के लिए यूएन ने एक अलग से दिन इंतखाब किया, सेलेक्ट किया है कि हम उस दिन को सेलिब्रेट करेंगे कि हमें इन तमाम चीज़ों को देखते हुए अपने आप को कैसे प्रिपेयर करना होगा फ्यूचर प्लानिंग के लिए, ताकि नेक्स्ट में अगर इस तरह के कोई भी एपिडेमिक या कुछ भी आता हो तो इसलिए हम उससे फाइट कर सके। इसलिए 27 दिसंबर को यूनाइटेड नेशन ने अप्रूव किया है कि वो उसको हम सेलिब्रेट करेंगे as a epidemic preparedness day. Question number three, human rights day is celebrated on which day? International human rights day किस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन बी, 10 दिसंबर। अगर हम 10 दिसंबर के बारे में बात करते हैं तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 1948 को ही 10 दिसंबर के ह्यूमन राइट्स डे के तौर पे सेलिब्रेट किया कि इसको हम ह्यूमन राइट्स डे सेलिब्रेट करेंगे। उसका बेसिकली मोटिव ये है कि जितने भी वर्ल्ड में जो भी लोग हैं उनके जो भी ह्यूमन राइट्स हो सकते हैं या फंडामेंटल राइट्स हो सकते हैं, उन तमाम राइट्स को यूनिवर्सली हमें प्रोटेक्ट करना है ताकि किसी के साथ भी अनजस्ट ना हो सके। तो हमारे जो भी फंडामेंटल राइट्स हो सकते हैं या ह्यूमन राइट्स हो सकते हैं, उन तमाम चीज़ों का प्रोटेक्शन होना चाहिए यूनिवर्सली लेवल पे। और इसी वजह से हम 10 दिसंबर को हर साल international human rights day celebrate करते हैं, जो यूएनजीए ने उन्नीस से सेलिब्रेट करते हुए आ रहा है। Question number four, what is the theme of Pravasi Bharatiya Divas 2021? अभी रिसेंटली 2021 में जो प्रवासी भारतीय दिवस होना है उसका क्या मेन थीम क्या है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है option C, contributing to Atmanirbhar Bharat. अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आत्मनिर्भर भारत के ऊपर बहुत ही ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। इसी को देखते हुए प्रवासी भारतीय दिवस का जो थीम है उसको भी कि किस तरीके से आत्मनिर्भर भारत में कंट्रीब्यूट करेंगे, जो भी प्रवासी भारतीय होंगे उनका किस तरीके का योगदान होगा, कैसे वो अपना कंट्रीब्यूशन देंगे ताकि हिंदुस्तान और भी ज़्यादा आत्मनिर्भर बन सके। अगर हम भारतीय प्रवासी दिवस के बारे में अगर हम बात करते हैं तो इसकी शुरुआत 9 जनवरी 2003 से होती है और फिर अगर हम बात करते हैं 2015 से ये थीम बेस्ड हो गया है और 2003 से लेकर 2015 तक हर साल हम सेलिब्रेट करते थे और 2015 के बाद से हम दो साल के गैप के बाद हम सेलिब्रेट करते हैं। और रिसेंटली अगर हम बात करते हैं हिस्ट्री का तो 9 जनवरी 1915 को गांधी जी जब अफ्रीका से हिंदुस्तान आए थे उसी दिन को एज अ भारतीय प्रवासी दिवस सेलिब्रेट किया जाता है, जिसमें जितने भी हिंदुस्तान के बाहर जो हिंदुस्तानी हिंदुस्तान से बाहर रहते हैं उनका कंट्रीब्यूशन बहुत ही ज़्यादा रहता है। तो 2021 का जो प्रवासी भारतीय दिवस होगा वह बिल्कुल वर्चुअल मोड में होगा। और उसी के साथ साथ अगर हम बात करते हैं कि 2019 में जो प्रवासी भारतीय दिवस का सम्मेलन हुआ था वो वाराणसी में हुआ था। Question number five, Which of the following countries has announced to give free corona vaccine to all its citizens? कि इसमें से वो कौन सी कंट्री है जिसने रिसेंटली अनाउंस किया है कि उस कंट्री के जितने भी सिटीजन्स होंगे उन सबको वैक्सीन, कोरोना का जो वैक्सीन है उसको फ्री में दिया जाएगा। इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन सी, फिनलैंड। फिनलैंड ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि कोरोना के वैक्सीन सारे शहरी को, जितने भी फिनलैंड के शहरी या सिटीजन्स हैं, सबको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। और इसी के साथ साथ अगर हम बात करते हैं कोरोना वैक्सीन का जो फाइज़र बायोनटेक है, सबसे पहले यूके ने उसको अप्रूव किया, उसके बाद से अमेरिका और धीरे धीरे और भी कंट्री जो है उसको अप्रूवल मिलता चला जा रहा है। और फिनलैंड सबसे पहला कंट्री है जिसने ये अनाउंस किया कि उसके कंट्री के जितने भी सिटीजन्स हो गए सबको फ्री ऑफ कॉस्ट जो होगा वो कोरोना के वैक्सीन दिया जाएगा। Question number six, which Indian astronaut has been selected by NASA for moon mission 2024? अभी रिसेंटली बहुत ज़्यादा न्यूज़ में यह है कि नासा ने 2024 का जो मून मिशन का प्लान किया है, किस हिंदुस्तानी को एस्ट्रोनॉट को सिलेक्ट किया गया है कि वो भी उस मून मिशन का पार्ट होगा। इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन बी, राजा जॉन वुरपुतुर। राजा जॉन वुरपुतुर जो है अमेरिकन इंडियन एस्ट्रोनॉट है, जो नासा के साथ उनका एसोसिएशन है और उनका भी सिलेक्ट किया गया है कि 2024 का मून मिशन में वो भी नासा के तरफ से मून में जाएंगे। और इससे पहले भी अगर हम बात करते हैं तो हिंदुस्तान के बहुत सारे लोग जा चुके हैं एस्ट्रोनॉट के तौर पे, उसमें राकेश शर्मा है, कल्पना चावला है या इसी के साथ साथ सुनीता विलियम्स है।
Question number 7, who has been named as the Time 2020 business person of the year? Recently 2007 में Time 2020 business person of the year के अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन डी एरिक युआन। अगर एरिक युआन के बारे में अगर हम बात करते हैं तो रिसेंटली एरिक युआन जो है अभी जूम जो वीडियो मीट के लिए हम बहुत बार ये एप्लीकेशन है कि अगर हमें किसी से बात करना होता है वीडियो के ज़रिए से तो बहुत सारे माध्यम के लिए हम जूम मीटिंग का यूज़ करते हैं। तो ये जो एरिक युआन जो है वो जूम का जो ऐप है उसके सीईओ है और 11 अप्रैल 2011 में इन्होंने इसको बनाया था। रिसेंटली कोरोना में सबसे ज़्यादा अगर हम बात करते हैं कि अगर गूगल मीट के लिए या इसी के साथ साथ वीडियो के लिए जिस ऐप का सबसे ज़्यादा यूज़ किया गया है तो उसमें जूम मीटिंग भी है या इसी के साथ साथ गूगल मीट भी है। लेकिन एरिक युआन जो है वो अभी रिसेंटली जूम के सीईओ है, इसी के साथ साथ फाउंडर है। तो उनके कंट्रीब्यूशन को देखते हुए टाइम 2020 business person of the year के अवार्ड से उनको सम्मानित किया गया है। Question number 8, through which satellite launch vehicle ISRO will launch CMS zero one satellite? ISRO का किस व्हीकल के ज़रिए से C M S zero one को लॉन्च किया जाएगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है option B P S L V C fifty. अगर हम बात करते हैं कि सी एम एस ज़ीरो वन जो है वो एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है और रिसेंटली कल ही ये ऑर्बिट में फाइनली पहुंच गया है और इसको 17 दिसंबर को सतीश धवन स्पेस सेंटर जो श्रीहरिकोटा में है वहां से P S L V C fifty vehicle के ज़रिए से इसको लॉन्च किया गया था। Question number 9, who has launch खुद कमाओ घर चलाओ योजना स्कीम? अभी रिसेंटली इसमें से कौन सा वो एक्टर है जिसने एक स्कीम को लॉन्च किया है जिसका नाम है खुद कमाओ घर चलाओ योजना? तो अगर हम इसके बारे में बात करते हैं तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन ए सोनू सूद। अगर सोनू सूद के बारे में बात करते हैं तो अगर हम देखते हैं कि वो बहुत ही कोरोना वेरियर, सबसे बड़े अगर कोरोना वेरियर के तौर पर उनको माना जाता है, बहुत ही ज़्यादा उनका कंट्रीब्यूशन है। रिसेंटली उन्होंने ख़ास तौर से जो भी लोग जॉबलेस हो गए हैं, जिनके पास जॉब नहीं है, उनके लिए एक स्कीम को लॉन्च किया है कि आप आइए, एक ये एप्लीकेशन है, वहाँ पे जाकर आप अपने आप को रजिस्टर करिए, आपको ई रिक्शा मिलेगा और उस ई रिक्शा के मदद से आप खुद कमाइए और अपना घर चलाइए। उसके वजह से बहुत सारे लोग फ़ायदा उठा रहे हैं और कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी जो एकदम थम सी गई थी उसको आगे चलाने में ये स्कीम बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो रहा है। इसी के साथ साथ कोरोना वॉरियर होने के साथ साथ सोनू सूद को बहुत सारे अवार्ड दिया गया और रिसेंटली अभी जो है मुंबई में उनको अचीवर्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है और वहीं पे उनको एक टाइटल दिया गया है real super hero of the year 2020। Question number 10, what is the name of NASA's 2020 moon mission? NASA के ज़रिए से 2024 में जो मून मिशन का वो नाम क्या है? इसका जो करेक्ट आंसर है वह है option C Artemis. Question number 11, UNESCO declares 2021 as which year?
यूनेस्को ने रिसेंटली 2021 को किस तरह किस ईयर के तौर पे सेलिब्रेट करेगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वह है option D, international year of creative economy for for sustainable development. अगर हम रिसेंटली बात करते हैं तो कहीं ना कहीं सस्टेनेबल डेवलपमेंट से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ों को हम बात कर रहे हैं कि किस तरीके से हम इकोनॉमी को बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिवली बना सके, क्रिएटिव उसका यूज़ कर सके ताकि आने वाले जनरेशन के लिए भी फ़ायदेमंद हो और हमें भी बहुत ज़्यादा नुकसान ना हो। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए यूनेस्को ने 2021 को डिक्लेयर किया है वो as a international year of creative economy for sustainable development, कि हमें अलग अलग तरह के इकोनॉमी को क्रिएट करना है ताकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट को बहुत ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप किया जा सके। Question number 12, first TWG meeting held between which country? अगर हम टीडब्ल्यूजी मीटिंग के बारे में बात करते हैं तो टीडब्ल्यूजी के बेसिक जो मतलब होता है वो ये है ट्रिलेटरल वर्किंग ग्रुप। ये तीन कंट्री का एक ग्रुप है और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option C, India, Iran and Uzbekistan. और उसका मकसद ये है कि हमें चाबहार पोर्ट को कैसे यूज़ करना है इफेक्टिवली ताकि किसी कंट्री का कोई नुकसान ना हो और सबका कहीं ना डिप्लोमेटिक तौर पे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। तो फर्स्ट टीडब्ल्यूजी मीटिंग जो हुआ है वो इंडिया, ईरान, उज्बेकिस्तान के लिए और ये एक वर्किंग ग्रुप है जिनका बेसिक मोटिव ये था कि हमें चाबहार पोर्ट को इफेक्टिवली और यूज़फुल कैसे अच्छा से उसको यूज़ करना है। Question number 13, on which date Vijay Diwas commemorated every year in India? Hindustan में किस दिन को हर साल विजय दिवस के तौर पे सेलिब्रेट किया जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन ए, दिसंबर 16। 16 दिसंबर को हिंदुस्तान में विजय दिवस के तौर पर सेलिब्रेट किया जाता है और 16 दिसंबर को 1971 में हिंदुस्तान और पाकिस्तान से लड़ाई होती है और ख़ास तौर से ईस्ट पाकिस्तान जो जिसको आज हम बांग्लादेश के तौर पे जानते हैं, वहाँ पे उनके साथ कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, अनजस्ट बहुत ज़्यादा चीज़ें हो रही थी। तो वहाँ के जो उस वक्त के ये थे शेख मुजीब ने इंदिरा गांधी से रिक्वेस्ट किया, उसके बाद से इंडिया ने उसमें इंटरफेयर किया और इंटरफेयर करने के साथ साथ पूरी तरीके से बांग्लादेश का साथ हिंदुस्तान देता है और उसमें पाकिस्तान को बुरी तरीके से शिकस्त होती है। तेरह दिन तक ये लड़ाई होती है और उसमें तिरानवे हज़ार सोल्जर पाकिस्तानी सोल्जर्स होते हैं वो सरेंडर कर देते हैं। ईस्ट पाकिस्तान ख़त्म होकर वहाँ पे एक अलग कंट्री बनकर हमारे सामने आता है जिसको हम बांग्लादेश के तौर पे जानते हैं। Question number 14, when Goa liberation day is celebrated? Hindustan में गोवा लिबरेशन डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? गोवा को आज़ादी कब मिली? इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन ए, 19 दिसंबर।
अगर हम गोवा लिबरेशन डे के बारे में अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे पुर्तगालियों का रूल था और 450 साल तक लगातार वो रूल किए। लेकिन 19 दिसंबर 1961 को 36 घंटे की लड़ाई होती है हिंदुस्तान के साथ और उसके बाद से हिंदुस्तान गोवा को आज़ाद करा लेता है और उसके बाद से गोवा हिंदुस्तान का इंटीग्रल पार्ट बन जाता है और 19 दिसंबर 1961 के बाद से कहीं ना कहीं पुर्तगालियों को हिंदुस्तान छोड़ देना पड़ता है। तो 19 दिसंबर को गोवा लिबरेशन डे सेलिब्रेट किया जाता है जब गोवा पुर्तगालियों से आज़ाद हुआ और उसी दिन को हम गोवा लिबरेशन डे के तौर पे सेलिब्रेट करते हैं। Question number 15, which country has announce referendum to add climate goals in its constitution? अभी रिसेंटली किस कंट्री ने रेफरेंडम कराने के अनाउंस, रेफरेंडम कराने के लिए अनाउंस किया है कि क्लाइमेट गोल उनका कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया जाए? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option A France. Climate goals जो है अभी बहुत ही ज़्यादा हॉट टॉपिक है, सारी कंट्रीज़ के ऊपर डिस्कस कर रही है। फ्रांस का ये कहना है कि इसको हम क्लाइमेट गोल्स को कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट बनाएंगे क्योंकि लोगों को ये पता होनी चाहिए कि क्लाइमेट हमारे लिए कितने ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर उसको हम कॉन्स्टिट्यूशन में रखेंगे तो लोग उसको और ज़्यादा इंपॉर्टेंस देंगे और देंगे तो उससे कहीं ना कहीं इन्वायरमेंट को भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है option A France. Question number 16, the architecture of the present parliament house of India is inspired from. अभी रिसेंटली जो पार्लियामेंट है वो कहाँ के किस टेम्पल से इंस्पायर्ड है, किस मोन्यूमेंट से इंस्पायर्ड है? इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन ए एक्कातारसो महादेव टेम्पल जो मध्य प्रदेश में है। अभी रिसेंटली जो पार्लियामेंट का स्ट्रक्चर है वो एक्कातारसो महादेव टेम्पल से इंस्पायर्ड है और उसी के डिज़ाइन को कहीं ना कहीं यहाँ पे बनाने की कोशिश की गई थी। लेकिन अगर हम बात करते हैं इसके साथ साथ कि अभी रिसेंटली अगर हम जो पार्लियामेंट हाउस है उसके बारे में अगर हम बात करते हैं तो हिंदू उस वक्त के दो बहुत बड़े लोगों ने डिज़ाइन किया था। उसमें से एक एडवर्ड लुटियन थे और एक हर्बर्ट बेकर थे। इन दोनों लोगों ने मिलकर 1912-13 में रिसेंट के जो पार्लियामेंट का स्ट्रक्चर है उसको डिज़ाइन किया था और 1921 में उसकी शुरुआत होती है। लेकिन प्रॉब्लम ये था कि उसको बाइकैमरल नहीं बनाया गया था, यानी कि सिर्फ लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए था वो और बाइकैमरल पार्लियामेंट के लिए नहीं था। लेकिन रिसेंटली नरेंद्र मोदी ने ये अनाउंस किया कि हमें एक अलग तरह के स्ट्रक्चर होना चाहिए पार्लियामेंट का, जहां पे हम आत्मनिर्भर भारत को भी हम दिखा सके और इसी के साथ साथ हिंदुस्तान जो 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस को सेलिब्रेट कर रहा है उसको भी दिखा सके। इसी को देखते हुए चौंसठ हज़ार पाँच।
स्क्वायर मीटर में अभी रिसेंटली जो डिज़ाइन किया गया है पार्लियामेंट के बिल्डिंग को वो बनाया जा रहा है। इसको जो बनाने वाले हैं वो है टाटा प्रोजेक्ट है। अभी उसमें जो अगर हम बात करते हैं कि फोर्थ फ्लोर बिल्डिंग है, 12 से 24 मेंबर्स के लिए वो जॉइंट सेशन अगर होता है तो उस वक्त 12 से 24 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उसमें बैठ सकते हैं। और अगर बात करते हैं लोकसभा के लिए, लोकसभा के लिए सिर्फ 888 सीट्स हैं और उसी के साथ साथ राज्यसभा के लिए तीन सौ चौरासी सीट उसमें बनाने की बात कही गई है। 10 दिसंबर को नरेंद्र मोदी ने फाउंडेशन स्टोन की बुनियाद डालते हैं। Question number 17, what is the rank of India in the human development index 2020? अभी रिसेंटली 2020 में जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का रैंकिंग आई है उसमें हिंदुस्तान का क्या रैंक है? इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन बी 131। अगर 2019 में बार के बारे में बात करते हैं तो उस वक्त हिंदुस्तान की जो रैंकिंग थी 129, यानी कि कहीं ना कहीं दो पायदान हिंदुस्तान का जो रैंकिंग है उसमें गिराव हुआ है। और अगर अभी बात करते हैं 2020 में जो टॉप करने वाली कंट्री है वो है नॉर्वे, आयरलैंड, स्विट्ज़रलैंड। बेसिकली अगर हम ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात करते हैं तो हर कंट्री के जो भी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं तीन चीज़ों का ख्याल किया जाता है। एक तो ये है कि हेल्थ का सिस्टम क्या है, उस कंट्री में हेल्थ का सिस्टम क्या है, उसी के अकॉर्डिंग जो है वो रैंकिंग की जाती है। सेकंड जो होता है एजुकेशन की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी, दी जा रही है। और इसी के साथ साथ थर्ड जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है स्टैंडर्ड लिविंग, यानी कि लोगों का रहने सहने का तरीका क्या है, उनका स्टैंडर्ड क्या है, क्या मयार है। तो इन तीनों चीज़ों को देखते हुए health, education and standard of living, इन तीनों चीज़ों को देखने के बाद ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की रैंकिंग की जाती है। और उसी के अकॉर्डिंग 2020 में हिंदुस्तान का जो रैंकिंग है वो 131 है और 2019 में 129। Question number 18, who was the most searched personality on Google this year as per Google India? क्या अगर गूगल इंडिया के बारे में बात करते हैं तो गूगल इंडिया में सबसे ज़्यादा सर्च करने वाले सर्च किए जाने वाले पर्सनालिटी कौन है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है option B, Joe Biden. Joe Biden जो है वो अभी अमेरिका के रिसेंट प्रेसिडेंट बनाए गए हैं, जिनका एसोसिएशन जो है वो डेमोक्रेटिक पार्टी से है। Question number 19, when Arabic language day is celebrated every year? हर साल अरबिक लैंग्वेज डे किस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन ए 18 दिसंबर। 18 दिसंबर को हर साल यूनेस्को 2012 से world Arabic language day celebrate करता है। और इसी के साथ साथ अगर हम बात करते हैं तो अरबिक के कंट्रीब्यूशन को देखते हुए 1973 में यूएन का ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया गया, Russian, Arabic, Spanish, Chinese, English, French, यानी कि छः लैंग्वेज है यूएन ऑफिशियल लैंग्वेज। उसमें से अरबिक को भी 1973 में वहाँ का ऑफिशियल दर्जा दे दिया गया। तो कहीं ना कहीं अरबिक लैंग्वेज का जो कंट्रीब्यूशन है उसी को देखते हुए 2012 से यूनेस्को ने ये अनाउंस किया कि 18 दिसंबर को अरबिक लैंग्वेज डे सेलिब्रेट किया जाएगा। Question number 20, who won the Ramanujan prize for mathematics for the year 2020?
अभी रिसेंटली 2020 में मैथमेटिक्स के लिए रामानुजम प्राइज से किसको सम्मानित किया गया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन ए कैरोलिना अरोजो। अगर हम कैरोलिना अरोजो के बारे में बात करते हैं तो इनको ये वो सबसे पहली औरत है जो कोई नॉन इंडियन है जिनको रामानुजम अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसी के साथ साथ इनका जो एसोसिएशन जो है वो Institute for Pure and Applied Mathematics Rio de Janeiro Brazil के यूनिवर्सिटी से इनका एसोसिएशन है, वहीं पे ये वर्क करती है। Question number 21, in which of the following year Qatar host Asian Games? इसमें से किस साल कतर एशियन गेम्स को होस्ट करेगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन सी 2030। 2030 में कतर एशियन गेम्स को होस्ट करेगा। अगर 2022 के बारे में बात करते हैं तो हांगझू चाइना होस्ट करेगा, 2026 में जापान होस्ट करेगा और 2034 में सऊदी अरबिया होस्ट करेगा। Question number 22, PM Modi has recently inaugurated the Chilahati Haldibari rail link which will connect India with which country? अभी पीएम मोदी ने रिसेंटली चिलाहाटी हल्दीबारी रेल लिंक को इनॉग्रेट किया है जो हिंदुस्तान को किस कंट्री से कनेक्ट करेगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन डी बांग्लादेश। अगर हम बांग्लादेश के बारे में बात करते हैं तो रिसेंटली ये रेल लिंक दोबारा इसकी शुरुआत हुई है और ये फिफ्थ ऑपरेशनल रेलवे लिंक है हिंदुस्तान और बांग्लादेश के दरमियान में। और अगर हम बात करते हैं तो चिलाहाटी जो है वो बांग्लादेश में है और हल्दीबारी जो है ये वेस्ट बंगाल में है और इसकी वजह से कहीं ना कहीं इकोनॉमी बूस्टअप का बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, बहुत ज़्यादा दोनों कंट्री के रिश्ते अच्छे हो सकते हैं। 55 साल बाद इसकी शुरुआत हुई है। Question number 23, who among the following has won the best FIFA men's player 2020? अभी रिसेंटली 2020 में किसको बेस्ट फीफा प्लेयर्स का अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है option D Robert Lewandowski. Robert Lewandowski के अगर हम बारे में बात करते हैं तो सबसे बेहतरीन प्लेयर के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये पोलैंड के कैप्टन है और 2019 में लियोनेल मेसी को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था। Question number 24, the 2021 World Economic Forum annual meeting is scheduled to take place in which country? 2021 का जो World Economic Forum annual meeting होगा वह कहाँ पे शेड्यूल होगा, कहाँ पे होस्ट किया जाएगा, कौन सी कंट्री होस्ट करेगी? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है option D Singapore. World Economic Forum annual meeting के बारे में बात करते हैं तो सिंगापुर में ये 25 से लेकर 28 मई तक शेड्यूल हुआ है, जहां पे वर्ल्ड के सारे मेन मेन कंट्री जो है पार्टिसिपेट करेंगे। इसी के साथ साथ 2022 में स्विट्ज़रलैंड में होगा। Question number 25, name the scheme launched by the government of India to improve the WiFi availability in public spaces across India. अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने वाईफाई अवेलेबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए एक स्कीम को लॉन्च किया है और उसको हम किस नाम से जानते हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है option B, PM WiFi. Basically public spaces जो है अक्रॉस इंडिया में, वहाँ पे वाईफाई अवेलेबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए, क्योंकि वाईफाई के जो कंडीशन है हिंदुस्तान में बहुत बेहतरीन नहीं है, तो उसको बेहतरीन करने के लिए, इम्प्रूवमेंट के लिए एक अलग से स्कीम को लॉन्च किया गया है जिसको हम पीएम वाईफाई के नाम से जानते हैं, जिसके ज़रिए से हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि हाँ वाईफाई की अवेलेबिलिटी में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। Question number 26, what is the projected GDP growth rate of India in the year 2020 as per the Asian Development Bank? According to Asian Development Bank, Hindustan का 2020 का प्रोजेक्टेड जीडीपी ग्रोथ क्या होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन सी, माइनस नाइन परसेंट है। और ये अनचेंज है क्योंकि कोरोना की वजह से बहुत ज़्यादा चेंजिंग हमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है। इस वजह से एशियन डेवलपमेंट बैंक ने ये माना है कि हिंदुस्तान का जो जीडीपी ग्रोथ रेट है 2020 का वो माइनस नाइन परसेंट होगा। Question number 27, UNESCO has launched an international award named after for the creative economy in its 210th session. 2010 के सेशन में यूनेस्को ने रिसेंटली एक इंटरनेशनल अवार्ड का घोषणा किया है जो क्रिएटिव जो इंटरनेशनल प्राइज़ होगा क्रिएटिव इकोनॉमी के लिए, वो किसके नाम से है? तो अगर हम इसके बारे में बात करते हैं तो वो नाम पे रखा गया है बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान साहब। बांग्लादेश ने यूनेस्को से ये रिक्वेस्ट किया था कि क्रिएटिव इकोनॉमी के लिए एक अलग से अवार्ड अनाउंस किया जाए, और ये जो बेसिकली जो होगा international prize for creative economy के लिए होगा, जो बांग्लादेश का बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर होगा। तो यूनेस्को ने इसको एक्सेप्ट कर लिया और ये नेक्स्ट ईयर से जो है बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान साहब के नाम से international prize for creative economy दिया जाएगा। जो क्रिएटिव इकोनॉमी में जिनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा रहेगा उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। Question number 28, In which of the following city Reserve Bank of India RBI has decided to set up an automated bank note processing center? अभी recently Reserve Bank of India ने यह डिसाइड किया कि वो एक ABPC को सेटअप करेगा हिंदुस्तान के किस शहर में। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन बी, जयपुर। बेसिकली जो ABPC या automated bank note processing centre का जो सिस्टम होता है काम करने का, वो ये होता है कि एक सेंटर होता है जहाँ पे बेसिकली जो भी पैसे आते हैं उसका रिसीट है, या इसी के साथ साथ उसको स्टोरेज करने के लिए, या इसी के साथ साथ अगर और हम बात करते हैं तो डिस्पैच करने के लिए जो भी करेंसी है आरबीआई के पास उसको डिस्पैच करने के लिए उस सेंटर का यूज़ किया जाता है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिसेंटली ABPC को सेटअप करने के बाद किया है जयपुर में।
Question number 29, Who has won the 2020 Champions of the Earth Award of UNEP in Policy Leadership category? Recently 2020 में Champions of the Earth Award से किसको सम्मानित किया गया है यूएनईपी के पॉलिसी लीडरशिप कैटेगरी में? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन सी, फ्रैंक बेनीमरामा। अगर हम फ्रैंक बेनीमरामा के बारे में बात करते हैं तो वो फिजी के पीएम हैं और क्लाइमेट एक्शन के लिए फॉर क्लाइमेट एक्शन के लिए उन्होंने बहुत ही ज़्यादा काम किया है। उसी को देखते हुए उनको champions of the earth award से सम्मानित किया जा रहा है। और 2005 से यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंटल प्रोग्राम ने 2005 से ही champions of the earth award से सम्मानित करता है पांच कैटेगरी में कि इन्वायरमेंट के लिए लोगों ने अपने लेवल पे क्या-क्या काम किया है, उसी को देखते हुए इन सारे अवार्ड से लोगों को सम्मानित किया जाता है। तो फ्रैंक बेनीमरामा जो फिजी के पीएम हैं, उनका कहीं ना कहीं योगदान या कंट्रीब्यूशन बहुत ही ज़्यादा रहा है क्लाइमेट एक्शन को लेकर, इस वजह से उनको लीडरशिप कैटेगरी में इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। Question number 30, what is the rank of India in the climate change performance index CCPI 2021? Recently अभी जो अनाउंस हुआ है क्लाइमेट इंडेक्स रैंकिंग में हिंदुस्तान का रैंक क्या है, इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन ए टेंथ। यानी कि recently Hindustan climate change performance index में दसवां रैंक प्राप्त है। और इसी के साथ साथ अगर हम बात करते हैं 2020 में नाइन्थ पायदान पे था, तो कहीं ना कहीं एक पायदान ऊपर ही आया हुआ है और इसमें सत्तावन कंट्री पार्टिसिपेट करते हैं। शुरू का तीन जो है स्पॉट किसी को भी नहीं दिया गया है, क्योंकि जो बेसिकली जो भी फार्मूला होते हैं जिसके ऊपर इन सारी चीज़ों को देखा जाता है वो कोई भी कंट्री उसको फुलफिल नहीं कर पा रही है। इस वजह से first position, second position and third position blank है। अगर हम बात करते हैं फोर्थ में, तो फोर्थ में जो है वो स्वीडन है और उसके बाद से पाँचवें नंबर पे यूके है। अगर हम बात करते हैं कि बेसिकली तीन चार चीज़ों को देखा जाता है कि उसमें क्या-क्या, किस कौन से कंट्री किन किन चीज़ों को यूज़ कर रही है, उसमें ओमिशन होता है, रिन्यूएबल एनर्जी है, एनर्जी यूज़ कैसे करते हैं, या इसी के साथ साथ क्लाइमेट पॉलिसी क्या है, इन सारी चीज़ों को देखा जाता है। उसी के अकॉर्डिंग हिंदुस्तान ने 100 में से 63.98 स्कोर किया है और उसी स्कोरिंग के अकॉर्डिंग हिंदुस्तान को सत्तावन कंट्री में दसवां रैंक प्राप्त हुआ है। तो आज का क्वेश्चन यहीं पर समाप्त करते हैं। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम 20 से लेकर 30 दिसंबर तक जो भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हो सकते हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। आपको जो भी सजेशन देना होता हो या फीडबैक देना हो आप उसको comment box में बता सकते हैं, ताकि उसी के अकॉर्डिंग हम नेक्स्ट वीडियो को और प्रिपेयर कर सकते हैं। Thank you so much once again.